आप सभी को मेरा प्रणाम आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे साथियो एक महान ओस्दी की चर्चा आज आपके सामने हम करेंगे इवोल्वुलस एलसी नॉइडिस कनवोल्वुलिसी कुल का ये प्लांट है नील पुस्पी इसको कहते हैं साथियो नीले सुंदर फूल आप देख पा रहे होंगे मित्रो आज मन बड़ा प्रसन भी है और कुछ अनसुलजे सवालों के जवाब जब मिल जाते हैं तो मानसिक इस्थिरता भी बढ़ती है और confidence भी बढ़ जाता है साथियो कुछ लोग इसको संक पुस्पी कहते हैं जबकि आप खुद स्वैम ये देख पा रहे होंगे कि संक जैसे इसके पुस्प नहीं है लेकिन ओरिजिनल संक पुस्पी यही है Evolvulus Alcinoides Convolvulusi Cool का ये प्लांट है और अपनी graduation के समय 2008 में जब मैं preparation कर रहा था गेट के exam के लिए तो उस समय मैंने pharmacognosy की उससे मैंने Alcinoides Evolvulus Alcinoides के बारे में पढ़ा जो की memory को बढ़ाने वाला होता है और लग्जिटीव का कारे करता है मित्रों जब मैं मार्किट से इसकी सिरफ लाया मेमोरी को अन्हांस करने के लिए मेमोरी को बढ़ाने के लिए तो उसके अगेंस्ट मैंने क्या पाया कि उसको सेवन करने से मुझे कॉंस्टिपेशन भी हो गया और नीन लाने की जो समस्या है वो और ज़्यादा बढ़ गए थे कंसेंट्रिशन का लेवल इतना मैं नहीं कह सकता कि बढ़ा था और अच्छे ब्रांड की मैं संक पुस्पी सीरफ लाए था तो उस समय मन में काफी पुस्पी सीरफ पीने के बाद ये लिटरिचर में जो वर्णन दिया गया है इस परकार का प्रभाव सरीर पर क्यों नहीं आ रहा है समझते जो मिशनोमर नेम होते हैं उनके कारण कहिना कहीं मार्केट में बनने वाली जो सीरफ होती है उसमें सायद एल का इडेंटिफाइड हर्व का उप्योग नहीं किया जा रहा है मित्रो भाव प्रकास निगंटू में भी और भाव प्रकास निगंटू के कई अलग लग टिपनियां जो वेक्षा हैं लोगों ने जो की हैं उसमें इवल्वुलस अलसीनॉडिस को संक पुस्पी कहा है लेकि कुछ लोग मीजोपेट्स कैलीसीनम को संक पुस्पी कहते हैं और कुछ लोग क्लीटोर या टरनाटिया तो कि इन दोनों के पुस्प संक जैसे होते हैं इसलिए उसको वो संक पुस्पी कहते हैं लेकिन भाव प्रकास निगंटू में इवल्वुलस अलसीनॉडिस को संक के लिए उपयोग में आने वाला हर्व है गंलों में आप इसको लगा सकते हैं अच्छी ओस्दिये उपयोगों के लिए मित्रो इसको गंले में लगाना चाहिए जमीन से हेवी मेटल्स को ये ले लेता है सोईल से हेवी मेटल्स को ले लेता है अच्छी ओस्दिये गुनों क के लिए उपयोग में आता है इसके जूस आप निकाल लेजिए 10-15 ml जूस का आप से बंद करते हैं तो शरीर की विकनेस को दूर करता है माताओं बेहनों जिनमें गर्ब धारन की छमता नहीं होती है उनको जनाइटल ओर्गंस की विकनेस को दूर करते हुए गर्ब धारन की छ मानसिक रोगों को ठीक करने का कारे करता है उनमाद हो जाए उसको ठीक करता है एपिलेप्सी की समस्या हो उसको ठीक करता है बुद्धी को बढ़ाने वाला होता है मेधा को बढ़ाने वाला होता है और लिवर को स्ट्रेंथ प्रवाइड करने वाला होता है साथियों इसका म एक्जेट्व प्रोपर्टी के लिए उप्योग किया जाता है कॉंस्टिपेशन को दूर करती है लंबी स्टेडिस जब हम करते हैं लंबी अवसा तक बैठ कर पढ़ते हैं तो कॉंस्टिपेशन भी हो जाता है एक्जाम की तयारी आप कर रहे हैं तो मेधा को बढ़ाने की इसको अच्छे से जानिये पहचानिये उप्योग में लाइए दो जार आठ से लेके और तेइस तक करीब पंदरा साल बाद सही इबॉल उलस एलसी नौइडेस संक्पुस्पी जो लिटरेचर में वर्णन है इसको हम पहचान पाया हूं मैं पहचान पाया हूं आरद मुझे प्रशन देता है मुझे हर्स है कि सही संक्पुस्पी जो लिटरेचर में वर्णन है इसको हम आज जाना पहचान हूं जबकि काफी सोध रिसर्च लोग मीजोपेट स्कैली सीनम पर कर लेते हैं क्लीटोरिया टरनटिया पर कर लेते हैं संक्पुस्पी समझ कर क्योंकि उसका पुष्प वाकिई संक जयसा होता है तो वो संक पुष्प यह लेकिन जो लिट्रेचर में ट्रेडिशनल आईवदिक लिट्रेचर में वह वह व्लबोलस ऐल सीनोइडिस का है और जब कि इसका पूस्प संक जैसा बिल्कूल नहीं होता है इसके अलावा मित्रों अगर गंड मा हो जाए तो आप क्या कर सकते हैं आप इसके पत्र का पेस्ट अती बला के साथ मिला कर लगाए गंभाल कि समस्या दूर हो जाती है सात स trib Ahora first को भी आ सोजान करना चाहिए कि नहीं कि समस्यार करना चाहिएर इसके के हर प्रकार की नियूरो मस्कुलर समस्चा हैं दूर हो जाती हैं एंडोक्राइन डिसॉडर्स ठीक हो जाते हैं डायविटीज में भी अच्छा कारे करता है हमारे लिवर को जब स्टेंक मिलती है बलड को प्यूरिफाइब करता है फ्री रेडिकल स्केंजिंग अक्टिविट तो वह भी ठीक हो जाती है कितने महान ओशदी है शरीर के हर प्रकार के रोगों को ठीक करने के लिए उपयोग में आ रही है वित्रों अगर अस्त्मा की समस्या हो तो इसको सुखा के आप रख लीजिए इसका धुम्रपान करना चाहिए लस्तमा की समस्या आसानी से ठीक हो जड़ का उपयोग लेक्जिट्व के रूप में कर सकते हैं विवद्द की समस्या भी ठीक हो जाते हैं अब आप इस नील पुस्पी को नील पुस्पी ही समझे और पुराने जो लिट्रेचर में संक पुस्पी के नाम से इवलवलस एलसीनॉडिस का जो कन्फ्यूजन है उस में मिल पाती है और नहीं सही जानकारे के कारण हम सही प्लांट को ले पाते हैं तो अच्छे ओस्दिये फॉर्मुलेशन बनाने के लिए प्लांट को वैल आइडेंटिफाई किजिए टेक्सोनिक आइडेंटिफाई किजिए वर्नाइकुलर नेम से नहीं जाना चाहिए एक संक जैसा नहीं है तो अगर आपको भी कोई डाउट है कोई आप मेरी बात आपको अच्छी नहीं लग रही है तो आप मुझे कमेंट करके और अधिक जानकारे देश सकते हैं मेरा जो अभी तक का एनलिसीज रहा है मैं तो नील पुस्पी इसको कहना उचित समझोंगा और अधिक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं चैनल को सब्स्राइब कर लें जानकारी को शेर अवस्य करें ताकि अधिक से अधिक लोग इससे लाभानवित हो सकें इन्हें मंगल कामनाओं के साथ कल सुबह साड़े से बज़े फिर मिलेंगे नए समाधान के साथ आप सभी का धन्यवाद पर नमस्को